गूड मॉर्निंग स्टुडेंट्स वेलकम बैक टो ओनलाइन क्लास्टीज स्टुडेंट्स हमने हमारा मैत का चैप्टर थार्ड स्टार्ट किया हुआ है जिसकी एक्सरसाइज 3.3 हमने कल की क्लास में की थी आज हम एक्सरसाइज 3.4 जो है स्टार्ट करने जा रहे है इसमें क्या है 508-194 प्लस 103 यह सम हमने करना है तो हम इसको स्टुड कैसे करेंगे पहले हम 508 में से 194 को माइनस करेंगे देखिए एक्सरसाइज हमारी है 3.3 फर्स्ट सम है 508-194 प्लस में 103 कैसे करेंगे 508 में से 194 को माइनस करेंगे 8 में से 4 कट किया 4 इदर क्या है 0 है 0 में से 9 कट नहीं होता है तो इदर से बोरो लिया यह कितने बने 10 10 में से 9 कट किया 1 और यह इदर 4 था 4 में से 1 इदर ले लिया इदर कितने बचे 4 4 में से 1 कट किया 3 अब हमने इसमें प्लस क्या करना है 1 0 3 7 1 4 यह होजएगा हमारा आंसर आप चाहो तो ऐसे अलग से कर सकते हो आप अलग से ही कर ले ना ऐसे नेक्स हम देखिए 4 3 7 प्लस 3 4 5 माइनस 6 8 3 प्लस 1 1 1 4 37 प्लस 345 हम क्या करेंगे पहले इन दोनों को प्लस करेंगे पहले हम यह स्टेटमेंट लिखेंगे 4 5 माइनस 6 8 3 प्लस 1 1 4 3 7 3 4 5 इन दोनों को प्लस करेंगे ठीक है 7 और 5 कितने होते है 12 12 का 2 कैरी 1 4 और 3 7 7 और 1 8 4 और 3 7 हमारा आंसर कितना आया 782 इस में से हमने किसको माइनस करना है 683 को इदर से बोरो लिया 12 बनाया 12 में से 3 कट किया 9 इदर रह गए 7 7 7 में से 8 कट नहीं होता फिर हमने इदर से फिर बोरो लिया इधर कितने बने 17, 17 में से 8 कट किया 9, इधर रह गए हमार पास 6, 6 में से 6 कट किया 0, अब हम रख किया है 99, तो चाहे तो आप इसको पहले लिख सकते हो, लेकिन अगर आपने ऐसा लिखना है तो ऐसा भी आप राइट कर सकते हो, और फिर इन दोनों को प्लस कर देंगे, 9 और 1 10, 10 की 0, carry 1, 9 और 1, 10, 10 और 1, 11 का, 1, carry 1, 1 और 1, 2, ये अभी आपकी क्लास छोटी है, इसलिए आपको इस मैथर से करवा रहे हैं, लेकिन जैसे जैसे आपकी क्लास बढ़ी होगी, फिर आपको इन सम्स को solve करने का जो मैथर है, वो भी change हो जाएगा, अब देखिए, next sum, third sum दे प्लस किया, इसमें हमने पहले प्लस किया, फिर माइनस किया, फिर प्लस किया, अब इसमें देखिए, 652 minus 584 plus 241 plus 132, देखिए, ये भी मैथ आपको करवा देती हूँ, 652 minus 584 plus 241 plus 132 अब देखें, पहले हम क्या करेंगे, 652 में से 584 को minus करेंगे इधर हमने बना लिया इसको 12, 12 में से 4 कट किये 8 इधर बचे 4, 4 को इधर से फिर बोरो लेके 14 बनाया 14 में से 8 कट किये 6 और इधर हमार पास 5 बच गया, 5 में से 5 कट किये 0 अब इसमें क्या प्लस करना है बच्चा, यह प्लस करना है, ठीक है चाहिए आप 0 लगा के भी लिख सकते हो, चाहिए आप सीधा भी लिख सकते हो 8 और 1, 9, 6 और 4, 10 की 0, carry 1, 1 और 2, 3 अब हम इसमें 132 प्लस कर देंगे, 9 और 2, 11 का 1, carry 1, 3 और 1, 4, 3 और 1, 4 यह हमारा आगया answer, बाकी के इसके 3 parts जो हैं आपने खुद करने हैं 3 मैंने करवा दिये हैं, D, E और F आपने खुद करने हैं ओके students, बाई